वडोदरा नगर निगम के जरिए बायो रेमेडिएशन प्रक्रिया द्वारा ठोस कचरे को उपचारित किया जा चुका है। स्वच्छ भारत मिशन के सहयोग से नगर निगम द्वारा अटलादरा में चार लाख इक्यानवे हजार मीट्रिक टन कचरे को उपचारित कर सत्तर एकड़ भूमि का पुनः ग्रहण किया है। बायो रेमेडिएशन प्लांट में सबसे पहले ठोस कचरे को विंद्रो बना के उस पर बायोकल्चर का छिड़काव किया गया था, ताकि खाद बनाने वाले जीवाणु की वृद्धि तीव्र गति से हो सके। उसके बाद इस कचरे की स्क्रीनिंग और छनाई की गई थी, जिससे सत्तर प्रतिशत बायो अर्थ, बीस प्रतिशत आर डी एफ और सात प्रतिशत पत्थर में परिवर्तित किया जा सके। ये परियोजना गुजरात में सर्वप्रथम एवं वर्तमान में एकमात्र शून्य लैंडफिल अप्रोच पर आधारित है, जिसमें भूमि का शत प्रतिशत सुधार करने का लक्ष्य था, जो सफल रहा। ये परियोजना ठोस अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 एवं केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के नियम 2016 को पालन करके की गई है। ठोस अपशिष्ट के उपचार से डंप साइट के आसपास के इलाके प्रदूषण मुक्त हो गए हैं एवं डंप साइट परिधि के पास बहते विश्वामित्री झील के पानी के प्रदूषण को रोकने की दिशा में पहला कदम था। Dump site remediation plant Gujarat प्रदेश की सफलतम परियोजनाओं में शुमार है।